वेलकम दोस्तों उम्मीद करते हैं कि ये स्टोरी आपको बहुत पसंद आएगी अगर आपको ये स्टोरी पसंद आती है तो कृपया हमें कमेंट करके जरूर बताएं उत्तर प्रदेश के मतुरा जिले के ग्रामीन क्षेत्र में स्थित पिसावा जंगल की रहस्य में दुनिया में आपका स्वागत है ये घना जंगल अपनी भयानक प्रतिष्ठा के लिए जाना जाता है और परेटकों के लिए वर्जित है स्थानिय निवासियों का दावा है कि उन्होंने पेडों के बीच से अजीब सी फुसफुसाहते सुनी है जिससे ये जगह रहस्य में दूबी हुई है रात होते ही पिसावा के जंगल में अंधेरा च्छा जाता है कीवदंतियों का कहना है कि एक काला छाया चित जंगल में गूंता है जो पिसावा गाउं के आसपास के पेड़ों की शाखाओं पर बैठा है ऐसा माना जाता है कि इस जंगल में हजारों बंदर निवास करते हैं जो इसकी रहस्य में आभा को बढ़ाते हैं उनका कहना है कि पिसावा के जंगल से कोई लकडी नहीं ला सकता एक बाबा है जो जंगल की रखवाली करते हैं और किसी को भी इमारत बनाने या बेचने के लिए लकडी ले जाने नहीं देते अगर कोई गलती से भी जंगल से लकडी ले आता है तो उसके साथ कुछ भयानक घ यह एक अभिशाप है, वन आत्माओं की ओर से एक चेतावनी है। के बिना कोई भी पिसावा जंगल से लकडी नहीं ले सकता। हाला कि एक अपवाद है, पिसावा जंगल धार में को देश्यों, जैसे पवित्र प्रसाद और सामुदाइक समारोहों के लिए लकडी की संग्र की अनुमती देता है। पिसावा जंगल की गहराई में प्राची इंखंडहर है, जिनकी उत्पत्ती अज्यात है, यह एक ऐसी जगह है जहां सबसे बहादूर लोग भी अकेले जाने से जिजगते हैं। पिसावा जंगल, रहस्य और निशिद कहानियों का क्षेत्र, इसके रहस्य छिपे हुए हैं। उन लोगों द्वारा खोजे जाने की प्रतीक्षा में हैं, जो इसके रहस्य में अतीत को खोलने का साहस करते हैं। आपको यह कहानी कैसी लगी? कृपया हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और ऐसी ही और भी मनोरंजक कहानियों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल पैरानॉर्मल फाइल्स हिंदी को लाइक और सब्सक्राइब करें।